तो इस समय हमारी मौजूदगी आपको बता दें कि रतनपुरा विकास खंड पर है। जी हाँ, और इस काले चश्मे का मतलब आप लोगों को बता दें कि आज काला चश्मा पहनकर रिपोर्टिंग करने का मेरा मतलब यही है कि आज कुछ गांव में ऐसे काम हो रहे हैं जो देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। कहने के तो सरकार की योजना तमाम है और जो भी महत्वाकांक्षी योजना है गरीबों तक पहुंचाई जाती है। फिलहाल कितनी गरीबों को योजना पहुंचाई जाती है, ये रतनपुरा विकास खंड है। इन गांवों में चलेंगे और आपको दिखाएंगे कि कितना आखिरकार में इसमें सत्यता है या कि सिर्फ काले चश्मे पहनकर सब कुछ अंदर अंदर देखते हैं, लेकिन साहब कुछ नहीं करते हैं और गरीब जस का तस पड़े रहते हैं। तो चलिए चलते हैं गांव में और आपको दिखाते हैं वो खबर। जैसा कि आपको बता दें कि हम इस समय जिस गांव में पहुंचे हैं वहां सबसे पहले ये जो घर है देख लीजिए, साहब चश्मा लगाए हैं तो ये मत बुरा मानिएगा, हम काले चश्मे का एक राज बताएंगे, क्योंकि आजकल जो अधिकारी हैं वो बिल्कुल यही देख रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं, लेकिन उनके आंखों पर जो है काला चश्मा लगा लेते हैं और देख कर भी वो अनदेखी कर देते हैं। साहब इतना गरीब घर है ना ये सब कि अभी जब परिवार वालों से मिलाएंगे वो अपनी आप बीती बताएंगे कि किस तरह से बरसात, गर्मी और ठंडी ये लोग रहते हैं इसमें। आप सोच लीजिए कि अगर कैसे इसमें जीवन व्यतीत होगा, लेकिन यो योजना है अभी बिल्कुल यही सब घर है। आइए थोड़ा सा तस्वीर दिखा देंगे, फिर जो है कि यहाँ के जो गार्जियन हैं उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। तो देख लीजिए एक घर यह है, बिल्कुल देखिए ये कितना बड़ी बिल्डिंग है और किस तरह से सरकार की योजना का लाभ भी मिलता है। और इतना अच्छा घर देख लीजिए साहब, अगर हम गलत कह रहे हैं तो सामने से देखिए ये आशियाना, यानी कहें तो ये सोने का घर है, जो सोने रहने का। पूरी बरसात में इसी तरह किस तरह से बेचारे ये लोग जीवन व्यतीत करते हैं। इधर भी घर देखेंगे, बिल्कुल चारों तरफ कहीं भी देखेंगे तो पक्का घर का नामो निशान नहीं है, यानी कि जो खाना भी भी बनता है इसी में बनता है, जो भी पशुओं का चारा है इसी में, चाहे भीजे या चाहे देखते ही होंगे गर्मी में कभी-कभी ऐसी अनहोनी होती है कि आग लग जाती है और ऐसे ही घर जल के राख भी हो जाते हैं। लेकिन बरसात में कितनी परेशानी होती होगी इन लोगों को, ज़रा सा आप सोचिए। हम तो सोचते हैं इसीलिए खबर दिखाते हैं, लेकिन जो अधिकारी हैं बिल्कुल काले चश्मे की तरह सब कुछ देखकर भी गरीबों को अनदेखा करते हैं और जो सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है उसको गरीबों तक आने नहीं देते हैं। हम ऐसे नहीं कर रहे हैं, अभी मिला रहे हैं यहाँ के जो गार्जियन और अभिभावक हैं। आइए चलते हैं। सरकार की जो महत्वाकांक्षी योजना है वो गांव में पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही है, इसी बात को लेकर जब हम पड़ताल करना शुरू किए तो मऊ जनपद के रतनपुरा विकास खंड के यहाँ जिस गांव में आए हैं वहीं के जो लोग हैं और क्या उनके घर की स्थिति है, सामने से देखेंगे तो ऐसे ही खपड़ैल और मड़ई में ये अपना जीवन व्यतीत करते हैं। सामने से देखिए कुछ इधर भी मड़ई है और देखेंगे तो इक्का दुक्का जो है किसी तरह अपना जीवन व्यतीत करने के लिए थोड़ा सा एक कैटरीन रखे हैं, यानी कि कहें तो ये लोग गरीबी के पात्र जो सूची में आना चाहिए जो आवास की, शायद नाम भी ना आता हो, उसका कारण जानेंगे और इनसे पूछेंगे। एक चाची हैं, का नाम पड़ी चाची?
हमर गीता ना पड़ी।
गांव का नाम?
गाँव का नाम जमालपुर मठिया।
जमालपुर मठिया। ई बतावा लो कि हाई जवन तुम लोग का मड़ई है, कभी आवास के मांग उंग कैलू लोग, का स्थिति रहल?
हमने के त यहाँ से बहुत आधार कार्ड मांग के ले गइल कोई कुछ ना कइल।
हम्म।
हाँ कुछ ना मिलल हमन के। एक जना अउरी है ना तो कुल फोटो वोटो खींच के ले गए ना कहना सेक्रेटरी रहना कि के रहे आ कुछ ना मिलल लिख पढ़ के कुल ले गए कुछ ना मिलल।
नहीं फोटो और ई जवन प्रक्रिया कितना बार आवेला लो, फोटो घिंचेला लो, लेके चल जाला लो?
हाँ हाँ कुछ ना मिलेला।
ना मिलेला?
कुछ ना मिलेला।
आस तो बहुत दिलावत होई लो।
हाँ आसरा बहुत धरावेला लोग।
हम्म।
गरीब आदमी हमन का आसरा करे ना जा आ कुछ मिलेला हइये ना।
कितना बड़ बड़ बिल्डिंग है दिखा सकेलू तोहर?
हाँ हाँ है का बिल्डिंग बा देखते बानी आप।
बरसात में कैसन परेशानी होले चाची?
तो बरसात में हमन का केहू अपन गुजर सफर करतनी बरसात में का कइल जाई जब ना मिली प्रधान ना दिहे सरकार ना दिहे तो का कइल जाई केहू रहबे ना कइल गुजर बसर डाल के।
हम्म। लेकिन उम्मीद तो रहत होई कि सरकार इतना आवास देत है सबके, काहे काहे हमके ना मिला तो कुछ।
तो हमन की गरीबी से का कि बहुत धनी हवन सब बरियार हवन सब।
अच्छा।
हाँ यहाँ से लखना हवन सब ओइसे ना मिलेला।
हम्म। कौगो नौकरी वाला करे वाला के परिवार जियाए वाला के रो हम्म।
एगो मलिकार बान एगो कमाए वाला गारा माटी करे न कमा के लियावन चार दिन काम मिली दस दिन ना मिली तो घरे बैठी फिर जइहे फरुआ उठैहे फिर जइहे लेके अइहे तो कमा के खियइहे।
हम्म। हम्म। अच्छा। गर्रे माटी का काम नाम दिलौलू हो तो एगो मनरेगा चलेला जौनी में खूब पैसा आवेला।
हाँ। हाँ मन हाँ तो वो मनरेगा में जानी जा तो दस दिन करल जाई महीना दिन बैठल जाई।
हम्म। अच्छा।
हाँ।
तो ओमे पैसा दो चार छः हजार आठ हजार आ जाला?
हमन ना हमन के खाता से पैसा ना मिलेला हाथे से पैसा मिलेला।
खातों से पैसा ना मिलेला?
ना ना खाता से ना मिलेला हाथे से पैसा मिलेला।
अरे खाता में पैसा आवेला?
खाता में आयल तो साहब हमके हाथे का पैसा मिलेला खाता से ना मिलेला प्रधान अपने हाथे से पैसा देना।
हाँ। पहली बार सुनत है सबका तो खाता में मिलेला।
हाँ ना हमन का खाता में ना हमार आवेला।
तो ऐसन काहे खाता में ना तो लोग के एक दिन का कितना मजदूरी मिलेला?
अब का जाने। हमन का एक दिन का की कराले तो कहले कि दू सौ तीस रुपया बा आ हमन के दुइये सौ का रेट देलो।
हम्म। अच्छा, और वो तोरी खाता में ना आई?
हाँ ना ना खाता में ना आई हाथे का पैसा मिली।
मैंने जो दिन काम कर बोलो वही दो सौ रुपया के हिसाब से।
हाँ हाँ हाँ।
तो देखिए साहब, यहाँ पे जो खेला है वास्तव में खेला जाता है, इसलिए क्योंकि जो जाप धारक होते हैं उनके खाते में पैसा जाता है और ये सरकार का नियम है कि जो काम करते हैं मजदूर उनके खाते में ही पैसा जाना चाहिए। लेकिन जो इन्होंने कहा तो एक बड़ी बात है और अधिकारियों को सोचना चाहिए। तो फिलहाल में तस्वीर एक देख लीजिए, चारों तरफ एक घर है और बिल्कुल दुतल्ली मकान है और जिनकी मकान अच्छी खासी गांव में होगी सर, उनको तो हम जानते हैं कि आवास बिल्कुल मिलता होगा, क्योंकि वो जो मुखिया जी होते हैं उनके बड़े सगे संबंधी होते हैं, तो उनको पहले आवास की सूची में नाम डाल दिया जाता है और ऐसे गरीबों का नाम छोड़ दिया जाता है। फिलहाल इसके अगल-बगल कुछ और घर हैं, चलिए उनसे जानते हैं।